बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to this new lesson. आज के इस लेसन में मैं आपको सिखाने वाली हूँ 25 english sentences. इन सेंटेंसेस को अपने पास नोट करें और अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में इन सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करें, क्योंकि ये सेंटेंसेस बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं आपकी spoken english को इम्प्रूव करने के लिए। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। मैं बेसब्री से इंतज़ार कर रहा हूँ। I am waiting eagerly. I am waiting eagerly. Eagerly यानी बेसब्री से। मुझे तुम पर भरोसा नहीं। I don't trust you. I don't trust you. मेरे पास एक बुरी खबर है। I have a bad news. I have a bad news. मेरे पास एक अच्छी खबर है। I have a good news. I have a good news. तुम अपने आप को तकलीफ़ दे रहे हो। You are troubling yourself. Trouble कहते हैं तकलीफ़ पहुंचाने को। You are troubling yourself. इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। It makes a huge difference. It makes a huge difference. Difference यानी फ़र्क। किसी पर अंधा एतमाद मत करो। अंधा एतमाद को हम english में कहते हैं blind trust. Don't trust anyone blindly. Don't trust anyone blindly. दूसरों के साथ बदतमीज़ी मत करो। Don't misbehave with others. Don't misbehave with others. Misbehave यानी बदतमीज़ी करना। मामले को सुलझाओ। Sort out the matter. Sort out the matter. Matter यानी मामला। सॉर्ट आउट सुलझाना, हल करना। ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। There is no such thing. There is no such thing. मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं करूँगा। I will not wait any more. I will not wait any more. Any more मज़ीद। सोने का बहाना करो। Pretend to be asleep. Pretend यानी बहाना करना। Pretend to be asleep. उसने मुझे पढ़ने के बहाने बुलाया। He called me on the pretext of studying. On the pretext of का मतलब है किसी चीज़ के बहाने बुलाना। He called me on the pretext of studying.
तुम्हें गलती लगी है। You are mistaken. You are mistaken. वो तुम्हें पसंद नहीं करता। He doesn't like you. He doesn't like you. उसके पास कोई चारा नहीं था। He had no choice. He had no choice. मेरा अपना नुक्ता नज़र है। I have my own point of view. I have my own point of view. मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। I have nothing to do with this. I have nothing to do with this. मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं। तुम मुझे इल्ज़ाम कैसे दे सकते हो? How could you blame me? Blame यानी इल्ज़ाम देना। How could you blame me? How could you blame me? मैं उसे पहचान सकता हूँ। I can recognize her. Recognize यानी पहचानना। I can recognize her. वो मेरा भतीजा है। He is my nephew. He is my nephew. ये सड़क बहुत सुनसान है। This road is very quiet. This road is very quiet. अनजान लोगों से बात मत करना। Don't talk to strangers. Don't talk to strangers. इसके लिए बहुत माजरत। So sorry for this. So sorry for this. ध्यान से अपना काम करो। Do your work keenly. Keenly यानी ध्यान से। Do your work keenly.
तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का लेसन। आई होप कि इस लेसन से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और इस तरह के मज़ीद लेसन्स की वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.